तो आज हम बात करेंगे कि मेरे घर में साग किस तरह से बनाया जाता है। तो साग मेरा फेवरेट है और जब मैं इसको बनाती हूँ तो अपने किचन गार्डन से ही पालक, सरसों की पत्तियाँ और मेथी की पत्तियाँ हार्वेस्ट करती हूँ और उनको वॉश करने के बाद कुकर में डाल देती हूँ। क्योंकि ये घर का ही हार्वेस्ट है, फ्रेश है, इसलिए इसको काटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। फ्रेश साग में हमारे यहाँ तड़का नहीं लगाया जाता है, इसलिए मोस्टली जो फ्लेवर्स आते हैं वो लहसुन और अदरक का होता है। इसके अलावा हम स्वाद के अनुसार हरी मिर्ची और नमक डालते हैं और जितना वॉल्यूम है उसके हिसाब से हम पानी डालते हैं ताकि कुकिंग में आसानी हो। मैक्सिमम दो या तीन सीटी में साग की बॉइलिंग हो जाएगी, उसके बाद हम आगे की प्रोसेस शुरू करेंगे। तो हम सारे इंग्रेडिएंट्स को ब्लेंड करेंगे ताकि साग का क्रीमी टेक्सचर आ सके और इसके साथ साथ उसके फ्लेवर्स भी इन्हेंस हो सके। साग से हमें घास जैसा टेस्ट ना आए, उसके लिए हमें ऐड करना पड़ता है कम से कम दो चम्मचे बेसन या मक्के का आटा और फिर उसको अच्छे से मिक्स करना होता है। इसके बाद हम साग को कम से कम पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पे सिमर होने देंगे। एक अच्छी कंसिस्टेंसी आने के बाद हमारा साग सर्व करने के लिए रेडी है।